बहराइच में भेड़िया आतंक का पर्याय बन गया है। पिछले 48 घंटों में तीन हमले हो चुके हैं, लेकिन वन विभाग के हाथ अभी भी खाली हैं। हम बहराइच के उस इलाके में इस वक्त आए हैं जहां पिछले दो दिनों में दो हमले हुए हैं, यानी कि आज का हमला और आज के पहले का हमला यहां से मात्र एक डेढ़ किलोमीटर दूरी पे भेड़िए ने किया है। यानी कि भेड़िया इसी रीजन में है, इन्हीं की ही कहीं खेतों में वो भेड़िया, आदमखोर भेड़िया छिपा हुआ है, जो एक के बाद एक हमले कर गांव वालों को घायल कर रहा है, उन्हें अपना शिकार बना रहा है। अब आप तस्वीरें देखिए, यहाँ पर गांव वालों की चर्चा चल रही है और सामने बड़े घने खेत हैं। केवल इन पर नजर डालिए कि अगर भेड़िया इन बड़े-बड़े, जो आप देखिए सामने अलग-अलग तरह की किस्म की फसलें हैं, यहाँ पर पानी भी है, जलाशय भी है, तालाब भी हैं, तो हर वो मुफीद चीज है जो एक भेड़िए को छुपने के लिए या रहने के लिए चाहिए होती है। यहीं कहीं दूर मांदे भी बनी हुई हैं। कहानी कुल मिलाकर यही है कि यहाँ पर भेड़िए के छुपने के लिए बहुत जगह है और उससे बड़ी बात यह है, सामने का जो आप जगह एरिया देख रहे हैं, इसी रेंज में भेड़िए को कल भी देखा गया है। सवाल वन विभाग से ये उठता है कि जब एक ही जगह पर 48 घंटों में दो हमले होते हैं तो इस जगह की कॉम्बिंग किस तरह से की गई है कि भेड़िया पकड़ में नहीं आ रहा है, या उससे बड़ा सवाल यह है कि इस जगह की क्या सही से कॉम्बिंग की भी गई है या नहीं की गई है। गांव वाले भी मेरे साथ मौजूद हैं, यहीं इसी लैंडस्केप से आपसे आपको हम दिखाएंगे तस्वीरें भी और बात भी करेंगे। आप मुझे बताइए, क्या नाम है आपका?
जयदीप।
हाँ?
जयदीप।
जयदीप जी, ये बताइए कि कल भेड़िया का हमला हुआ है यहाँ पे, क्या हुआ है, कैसे हुआ है,
हमला हुआ। कल रात में वो सो रहे थे बाहर, ये गर्मी होने अंदर सोने देते थे, तो वो जब ज़्यादा गर्मा हुआ तो वो बाहर सोचे कि थोड़ा हवा बाहर खा लें, वो आंखें मूंद गई। उतनी देर में वो आ गया और हमला कर लिया। हम बगल में रहते हैं, जब हमका पता मिला तो आया नंबर, मैंने फ़ोन और सब फ़ोन किया, फ़ोन किए के बाद चले गए, उनका ले चले गए एम्बुलेंस वाले। हम यहाँ से अपने घर का गए तो एक घंटा के बाद वो हमारे यहाँ दौरे पे भी, भी हमको मिला।
कहाँ पर, समझाइए मुझे।
सर बस ये है जो जहाँ गाय बंधी है, उस यही चरी में वो छुप गया काटने के बाद,
जहाँ गाय बंधी है, मतलब काटने के बाद वो कहाँ गया?
इस चरी में घुस गया।
इसमें घुस गया। इधर आइए, इधर आइए।
और हम यहाँ से जब गए तो हमको उधर आधा घंटे के बाद हम दौरे पे उठे तो वहाँ
अच्छा, वो वहां छुपा था तो आप लोगों ने वन विभाग को फोन नहीं किया था?
सर हम लोग नहीं जान पाए, जब वो दोबारा फिर अटैक किया तब हम लोग दौड़े हैं।
मतलब वो शिकार करने फिर आया?
हाँ।
अच्छा, मतलब अटैक किया, अटैक पूरा नहीं हुआ तो वो वहां छुपा और फिर दोबारा आया।
फिर आया। और बूढ़ा माता जो काटा है उनके यहाँ बहुत जख्म हो गया है।
नहीं तो दूसरी बार आपने कहाँ देखा? एक घंटे बाद
दूसरी बार हम एक घंटे के बाद वो खंभे के पास देखा।
खंबे के पास देखा आपने, फिर क्या किया आपने?
हाँ। फिर हमने चिल्लाया, फिर दो चार आदमी उसको दौड़े, तब दोबारा नहीं देखा।
वन विभाग की टीम यहाँ आई रात में?
रात में नहीं आई, कोई नहीं आया, कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया रात।
पुलिस वाले आए, अब हम सौ नंबर वाले आए, पुलिस वाले आए और सब आए, वन विभाग वाले नहीं आए।
आपने सूचना किया उसके बाद भी नहीं आया?
तो सुबह आए, सुबह आए, देखभाल के वो फोटो वोटो खींचे, कहन हाँ ये भेड़िया ही है, इतना कहकर चले गए कि नज़र हमको मिल नहीं रही है और ये भेड़िया।
और फिर सुबह आए, क्या किया? आसपास नहीं देखा जहां आपने बताया था?
हम वो बताया तो इधर उधर गए, बस यहाँ से चले गए, कहीं वहाँ हम वो कैमरा लगाए हैं, उसमें देखते हैं कहाँ है।
आप कहानी समझिए कि ये भाई क्या कहा,
कहन वो हमारी मर्जी है। उसने कहा वो आप अपना सुरक्षा करो और वो पकड़ने का हमारी जिम्मेदारी है, वो अपना काम देखो, हम अपने तरीके से
तो भाई जिम्मेदारी है तो फिर पकड़ना भी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो भाई साहब बता रहे हैं अटैक हुआ, सामने पहले झाड़ी में गया, जो झाड़ी आप देख रहे हैं कैमरामैन नीरज आपको दिखा रहे हैं, और फिर झाड़ी से होकर वो सामने जो खंबा लगा आप देख रहे हैं, वो एक घंटे के बाद, यानी कि अगर 10 बजे हमला हुआ है, 11 बजे इन भाई साहब ने उस खंबे के पास उसको स्पॉट किया, यानी कि एक घंटे वो इसी क्षेत्र में मंडरा रहा होगा। और इसी क्षेत्र में अगर मंडरा रहा था तो अगर कोई बच्चा बूढ़ा यहाँ से निकल रहा होता तो क्या होता। और आगे की आप तस्वीर भी देखिए, पूरा घना जंगल है आगे तक, वहां पर भी अगर होगा, मानकर चलिए एक घंटा है, और इसके आगे जो है जो जगह आती है वहां पर कल हमला हुआ, यानी कि कल के हमले की जगह और आज के हमले की जगह में मात्र एक किलोमीटर का अंतर है, यानी कि भेड़िया, वो आदमखोर भेड़िया यहीं कहीं छुपा हुआ है, इसी जगह पर है जहां से हम इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद भी आपको यहाँ पर कोई कॉम्बिंग ऑपरेशन नजर नहीं आएगा। चाचा जी ये बताइए, वन विभाग की टीम ने कोई कॉम्बिंग ऑपरेशन यहाँ कल से लेकर आज तक किया है?
सवेरे साहब आए हैं और दिन में कोई नहीं आवा है।
आए हैं, आए तो आप लोगों को देखने आए थे ना मार्क्स वगैरह, कॉम्बिंग क्या पकड़ने की कोशिश की गई है?
हाँ हाँ सवेरे। पकड़ने की कोशिश साहब यहाँ पर कोई नहीं किया।
कल की गई थी?
कल कल कैमरा सर ऊपर उड़ात रहा है
कल वो कैमरा
अच्छा अच्छा, ये बताइए जो कल हमला हुआ है वो यहाँ से कितना दूर है?
और यहाँ कोई नहीं आवा है। थोड़े नज़दीक तो है तो एक किलोमीटर हुई हाँ हाँ।
नजदीक है, एक किलोमीटर का, मतलब एक किलोमीटर के दरमियान कल अटैक हुआ और आज यहाँ हुआ है।
आज यहाँ हुआ है यहाँ पर। और सर रोज यहाँ पर कहीं कहीं ना कहीं रोज नज़र में आता है।
भेड़िया दिखता है।
हाँ भेड़िया रोज इसमें कहीं ना कहीं नज़र में किसी के कल जो जोधरी में बैठे थे वो नीम का पेड़ जो लगा है।
कहाँ बैठे थे? सामने।
हाँ उसमें कल बैठा था एक आदमी को दिखाई दिया है
हाँ,
पाँच बजे के टाइम में।
पाँच बजे टाइम में।
तो आप लोगों ने बताया किसी को?
हम सर भैंसी चरा हम ना हम देखे मैंने वो बतावत रहे अब भाई हमारे जोधरी में शाम को बैठ रहा है खेत
मतलब कहने का मतलब है कल से लेकर आज तक वो इसी जगह स्पॉट किया गया है,
हाँ यही जगह यही जगह सर रहा है।
हाँ इसी जगह है, यही रहा है, यही
उसके बाद भी यहाँ कोई कॉम्बिंग उस तरह की नहीं हो रही।
कोई नहीं।
नहीं कोई कोई नहीं भाई।
ये बड़ा सवाल है। देखिए ये गांव वाले हैं, इनके रहते हैं, भैंस चराते हैं, इनको जितना आइडिया खेतों का है शायद ही किसी को होगा। ये भी मानते हैं कि कल एक किलोमीटर दूर होता है, आज यहाँ हमला होता है, पूरे क्षेत्र में कई बार भेड़िया देखा जाता है, लेकिन एक ड्रोन उड़ाकर छोड़ा जाता है। और कॉम्बिंग, कॉम्बिंग ऑपरेशन जो है, जिसे कहा जाता है पकड़ने की कोशिश, फिजिकली अंदर जाना, खेतों में देखना, पड़ताल करना, पग मार्क्स जिसकी बड़ी चर्चा डीएफओ साहब एक दिन कर रहे थे, वो सब नहीं देखा जाता है। वो क्यों, ऐसा क्यों हो रहा है, ये एक बड़ा सवाल है। आदमखोर भेड़िए ने पुष्पा देवी पर हमला किया है और पिछले 48 आवर्स की अगर आप बात करें तो तीन हमले अब तक हो चुके हैं, तीसरा शिकार पुष्पा देवी बनी है।
जहां हमला हुआ है वहां इस वक्त हम मौजूद हैं। आप इस घर को देखिए, ठीक ठाक घर आपको लगता है ईंटे का घर है। और बड़ी बात यह है कि यहाँ पर दरवाजे लगे हुए हैं। यहाँ पर देखिए आप, बढ़िया तीन दरवाजे लगवाए हुए हैं, नंबर एक, नंबर दो और ये नंबर तीन। बल्कि इसके अलावा काफी अवेयर हैं ये लोग और खिड़कियों को भी ढका हुआ है, यानी कि लकड़ी के पार्ट, लकड़ी के प्लाई यहाँ पर लगे हुए हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि इन दरवाजों के बाद भी जो महिला है वो बाहर सो रही थी इस चारपाई पर। आप देखिए इस चारपाई को, ये वो चारपाई है जहां वो सो रही थी। उनके ठीक बगल की चारपाई पर उनके पतिदेव सो रहे थे। रात दस बजे का समय था। आदमखोर भेड़िया आता है, उनके गले पर हमला करता है। हमला इस कदर होता है कि वो अपने आप को चिल्ला नहीं पाती हैं, बचा नहीं पाती हैं। इनके जो पति हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। ये देखिए यहाँ पर ये भी थे, आप बगल में ही थे, क्या हुआ था बताइए?
हम्म। हाँ हम बगल में पकड़े रहन हम सोई गए हम हूँ। और उनका पकड़ी तो वही नहीं चिल्लाए पाई जब छूट पाइन है ज़ोर लगाई है खूब लड़ी है।
भेड़िया से।
हाँ खूब धकेलिन तो वो छूट है तब चिल्लानी गिलगिलानी चिल्लाए साफ़ नहीं पाई। तब हम जागे न देखा तो खून हमारे धारा चले।
अच्छा, उनके खून निकल रहा,
हाँ सब खून निकले तब हम और देखे में नहीं पड़े। वह पाँच छः बांधे लगे वह बाँध छोड़ी तले चिल्ला सब हल्ला हुआ तब सब दौड़े हैं। तो अब वो चैसी निकल गयो हम उसके बाद निगाह नहीं किया।
भेड़िया निकल गया फिर।
हाँ।
कितना बड़ा था भेड़िया देखने?
भेड़िया हम साहब निगाह नहीं किया बताई देखा नहीं उसकी बार। हम खाली बूढ़ा के बच गए वह निकली तो अब अब भाज कहाँ है देखिन।
आप ये बताइए, आपके घर में तीन दरवाजे लगे हैं, देखिए खिड़कियां भी कवर्ड हैं, आप उसके बाद भी बाहर सो रहे हैं?
बाहर का साहब वो ऊंचन पकड़त रहे और पानी आएगो
नहीं, छत भी है, छत पे सो जाते हैं।
छत पर पानी ना आएगा तो उतर यही हो चले बिछौना दे भाई वो परा है भाई माँ।
तो बिजली नहीं आ रही थी
बिजली नहीं रहा है उसे।
तो इस वजह से बाहर सो रहे थे।
और तो उसे तब में आए तब कहा तनी जुड़ाई ली तो कह घर में करी का। अब पहुड़न की नींद बया पाई नींद आई गई। और अत्यंत आए हमला कर दे रोज भीतरे पहुड़त रहा।
ये बताइए कि ये दरवाजे तो आपने लगवाए, कब लगवाए?
हाँ हाँ बने।
कब लगवाए?
या बहन लाग हैं जब घर बना है संघ लाग हैं।
मतलब इसी महीने?
हाँ अपने होता है।
तो अपने बूते यहाँ कोई लगवाने नहीं आया था जो कर, आजकल विभाग, ग्राम विकास विभाग?
हाँ विवाह कोई कोई नहीं हुआ।
हम्म?
कोई नहीं हुआ अपने बोते लाग।
ये निशान भी है क्या भेड़िया के? ये देखिए, कोशिश करेंगे आपको दिखाने की यहाँ से। यूजुअली यही पैटर्न होता है जब वन विभाग के आते हैं, इसको कवर किया जाए। ये देखिए आप, ये देखिए किस तरह से कैमरामैन नीरज आपको दिखाएंगे। ये भेड़िया के निशान, पैरों के निशान, पग मार्क्स जिसे कहते हैं, वो साफ यहाँ देखे जा सकते हैं। सुबह यहाँ वन विभाग की टीम आती है और इन निशान को ढकती है। अब आप इसको देखिए, अब एक और निशान आपको मैं दिखाऊंगा। एक और कढ़ाई यहाँ पर रखी हुई है और इसके नीचे आप देखिए, ये देखिए आप किस तरह का संघर्ष हुआ है, घसीटा घसीटा गया है, वो ये निशान उसकी गवाही दे रहा है कि भेड़िया किस कदर यहाँ पर आता है और हमला करता है महिला पर। अब आप समझिए केवल कहानी ये एक, एक और तसला यहाँ पे, ये एक तसला है, ये देखिए इसके नीचे भी आपको यहाँ पर कॉर्नर में एक आपको दिखाई पड़ेगा एक और पगमार्क, यानी कि तीन से चार पगमार्क जो हैं इन तसलों के नीचे हैं, जो कैमरामैन नीरज आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। अब ये कहानी कुछ इस तरह की है कि यहीं पर हमला होता है और सारी चीजें यहीं होती हैं। दरवाजे ये गांव वाले खुद अवेयर होते हैं, लगवाते हैं, लेकिन जब गांव में बिजली ही नहीं आएगी तो अंदर कमरे में कौन सोएगा, कैसे सोएगा? बारिश होगी तो छत पर कैसे सोएगा? मजबूरी में यहाँ सोएगा और फिर होंगे भेड़िया के हमले। लेकिन एक बात साफ है, हमलों के बाद जब भर्ती कराने आप मरीज को ले जाएंगे तो वहां एक पोस्टर लगा दिया जाएगा, मीडिया की एंट्री निषेध है, जिससे कि जो पीड़ित है उसकी आवाज़ भी आला अधिकारियों तक ना पहुंच पाए, या यूं कहें उसकी आवाज़ भी दबा दी जाए। कैमरामैन नीरज कुमार के साथ समझ श्रीवास्तव, बहराइच, आज तक।